स्वागत दोस्तों इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे रेलवे के एक लेटर के संबंध में, जो लीव के संबंध में 9 अक्टूबर को जारी किया गया। ऑलरेडी आपको मिल गया होगा, फिर भी मैं बना देता हूँ, किसी को अगर नहीं मिला होगा तो उनके काम आ जाएगा। Regularisation of leave balance in HRMS. आपको यह तो पता ही होगा कि HRMS में हम अब सभी तरह के लीव्स का अपडेट कर रहे हैं, चाहे किसी भी तरह का लीव लिया जा रहा है तो हम अपडेट कर रहे हैं। तो इसके बारे में एक इंस्ट्रक्शन जारी हुआ है कि इस इस इंस्ट्रक्शन में क्या कहा गया हम थोड़ा बता देते हैं। इसका पहला पॉइंट है, All manual leave application which are not applied updated in HRMS will be considered as absent. यानी जितने भी तरह के मैनुअल लीव या किसी भी तरह का लीव जो कि आप HRMS में अप्लाई नहीं कर रहे हैं मगर ले रहे हैं तो उसे एब्सेंट माना जाएगा। Status of leave applicant applied only through HRMS must be considered while preparing pay sheets of the respective employees. यानी लीव का स्टेटस एप्लीकेशन का क्या है जो HRMS के थ्रू दिया गया उसे ही सिर्फ कंसिडर्ड किया जाए जब आप पे शीट्स वगैरह रेडी कर रहे हैं तो उसके लिए। तीसरा है manual leave applications of employees whose leaves are not updated in HRMS within last 180 day must be balanced in HRMS accordingly. यानी 180 दिनों के अंदर जिन कर्मचारियों के मैनुअल लीव HRMS में अपडेट नहीं किए गए हैं उन्हें भी अपडेट किया जाए। मोर और लेस इसका चौथा भी सारांश है, leave balance of employees with only manual application beyond 180 days must be back calculated and ensure that the leave credit is being initiated accordingly 112025 so that their leave balance in HRMS matches their muster. यानी उनका ये कहना है कि जितने भी लीव है, जितने भी लीव आप अप्लाई कर रहे हैं वो सभी लीव अप्लाई आपको HRMS के थ्रू ही करना है, चाहे वो CL हो चाहे वो LAP हो। अगर NH का ऑप्शन तो अगर NH का ऑप्शन स्प्लिट लीव्स में आ जाता है। जो भी अप्लाई कर रहे हैं आप HRMS के थ्रू ही करें। अगर HRMS के अलावा किसी भी लीव के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उसे एब्सेंट के रूप में ट्रीट किया जाएगा। पे शीट्स और पे क्लर्क के लिए इसमें दिया गया है गाइडलाइंस कि HRMS में उनके लीव को अपडेट किया जाए, मस्टर के साथ मैच करके उसे प्रॉपरली बैलेंस्ड किया जाए। तो मोर और लेस अब आप ट्राई करिए कि HRMS से ही सभी लीव्स तो सब कुछ को ट्राई किया जाए, क्योंकि आने वाले समय में HRMS आफ्टर रिटायरमेंट सभी एम्प्लॉयज़ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल साबित होने वाला है। तो कहीं भी आप किसी भी तरह का लीव या कोई भी अपडेशन कर रहे हैं ना, तो HRMS का प्रयोग करिए। ये था एक इन्फॉर्मेशन HRMS। अगर उसमें आपको किसी तरह की दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछिए, मैं HRMS के बारे में रिलेटेड हेल्प करने के लिए आपको रेडी हूँ और किसी भी तरह का हेल्प अवश्य करूँगा। बाकी वीडियो कैसा लगा जरूर बताइए, लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करिए। धन्यवाद।